नवस्कार मैं हूं माही सिंग और आप देख रहे हैं निक्साई नियुजाज बात करने वाले उत्तर परदेश की सियासत को लेकर जियां 2019 में हुए गड़बंधन का एक बार जिक रफर से चालू हो गया है सपा और मायवती में जुस तरीके से एक बार पर से होड़ देखने को मल रही है मायवती एक इलजाम लगाते हुए नुसराई अकली इश्यादो को लेकर जियां अकली इश्यादो को लेकर मायवती ने यह कह दिया कि मैं गड़बंधन किसी पार्टी से इसलिए नहीं करती हूँ क्योंकि हमारी जो मान सम्मान है उसकी वैल्यू नहीं की उचाती है और अकली इश्यादो के साथ जो हमने गड़बंधन किया था तो उन्होंने हमारा फोन उठाना बंद कर दिया, हमारे कारकरताओं का फोन उठाना बंद कर दिया, हमारे नेताओं का फोन उठाना बंद कर दिया, जुसके बाद कहीं न कहीं पूरा माहौल बदलता हुगा, नसर आया, जियां इसके पहले आपको बता दे, उस दिन पहले अखलीश यादो मायावती के समर्थन में उत्रे थे, भारत बंद के मामले में मायावती के समर्थन पर उत्रे थे, कही ना कही मायावती के डिगनेटी बचाने के लिए अखलीश यादो समर्थन में उत्रे और फिर मायावती का इस तरीके का बयान आ जाना कही ना कही इस बात की तरब संकेत देता है कि मायावती वो सारी शंकाओं को दूर करना चाहती है जिसको लेकर मीडिया में हो या फिर जंता के मन में हो खबरे आ रही थी कि मायावती अखलीश यादो के साथ गड़बंधन कर सकती है मायावती ने एक बार फिर से अपना रुखास पस्ट कर दिया है कि अखलीश यादो के साथ वो गड़बंधन क्यों नहीं करना चाहती और आगे भी यह गड़बंधन नहीं करेंगे लेकिन अब अखलीश यादो की भी इस पर प्रतिक्री आई है अखलीश यादो ने कहा कि लोग अपनी कम्यों को छिपाने के लिए इस तरीके के वक्त अब इस्तमाल करते हैं कि हमने उनका फोन नहीं उठाया पहले वो अपने गिरबान में जाक कर देखे अब इसमें सतीश चंद्रा की भी एंट्री हो गई है और वो भी अखलीश यादो के उपर हमलावर होते हों नसराय मायावति के साथ साथ सतीश चंद्रा भी अब कहीं न अब गडवंदन तूटने को लेकर कहीं न कहीं मायावती और अखलीश यादो चर्चा में वने हुए हैं मायावती और आका शानंत की बात करेंगे मायावती ने कुस दिन पहले कहा था कि अगर पार्टी का आत्मसमान से कॉम्प्रुमाइस करना पड़े तो वो किसी भी पा सम्मान खोकर किसी पार्टी के साथ गड़बंदन नहीं करेंगे और हमारा कोई फोन ना उठाए ये भी हम बरदास्त नहीं करेंगे ऐसे में अखलीश यादो भी यही कहते हैं कि ऐसा हमने कुछ किया नहीं है मायावती अपनी खामियों को चुपा कर अपनी खामियों को बत ना बताकर बलकि हमें बदनाम करने की कोशिस कर रही है आखिरकार सचाई किसकी बात में है अखलीश यादो सही कह रहे हैं या मायावती कह रही हैं लेकिन अगर देखा जाए तो फायदा इसमें भारतिय जंता पार्टी का दिखाई दे रहा है जो तरीके से मायावती अखल इशियादों के साथ गड़बंदर नहीं करेंगी अगर उनके साथ गड़बंदर नहीं करेंगी तो जाहर तोर पर जो लोगसवाद चुना में फायदा मायवती की वुज़ों से भारतिय जंता पार्टी को देखने को मिला वो फायदा होता हुआ भी दिखाई देगा लेकिन ऐसे में अगर सभी समीकरण के गुद्धियों को सुलचाया जाया तो कही न कहीं इस बात के तरफ एक अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आने वाले दिनों में विधान सवाद चुना में अभी भले है ये सियासी हड़का मचा हुआ है लगातार कहीं न कहीं सपोर्ट करने क दौर चल रहा था फिर अब इस तरीके की खबरे आने का दौर चल रहा है तो कहीं न कहीं ये उठा पठक तो चलती रहती है लेकिन क्या वाकई में जुस तरीके से आकार शानन कहते हो नसराय कि अगर पार्टी को जरूरत होगी पार्टी का जनाधार बचाने की जरूरत लेकिन उसके साथ ही अगर देखा जाए तो मायावती जब राजेश चौधरी को लेकर अखलीश यादो सपोर्ट करते हो निसरा है मायावती एक बार धन्यवाद देती है उसके बाद तुरंत फिर एक और मुद्दा उठा देती है जिसके बाद फिर से वह अखलीश यादो को घिरने का प्रयास करती है और अखलीश यादो कही न कहीं हाँ जोड़ते हो निसरा आते हैं लेकिन एक बार मायावती ने फिर से कही न कहीं अखलीश यादो को पिन करने का काम किया है और अब अखली श्यादो भी अपनी ब्लास निकालते हूं नसरा रहें, मेडिया के सामने तमाम बयान बाजी करते हूं नसरा रहें, देखना ये होगा कि क्या आने वाले दिनों में वाकई में इनका गडबंधन तूट जाएगा, ये जो आरोप रत्या रोप लगाए जा रहे ये किसी और पार्टी छोटी छोटी दलों के साथ गडबंधन नहीं करती हैं, तो उनकी मुस्कले कही न कहीं चुनसेकर आजाद रामन बढ़ाते हूं नसराएंगे, और क्या अगर अखली श्यादो का सपोर्ट आजाद को मिल जाएगा, तो मायावती के जो पार्टी है, व अगर जसी तरीके से वो आरन लेड़ी की तावर पर रही है, चार बार की मुख्य मंतरी रही है, ऐसे में उनको कमज़ोर करना इतना आसान नहीं है, लेकिन जस तरीके से अभी पार्टी मुस्कल के दौर से गुजर रही है, उसमें ये कहा जा सकता है कि अभी बुरा वक्त ह ऐसे में मायावती को समल कर कही न कहीं बयान बाजी और अपने स्टेटमेंट देने शाहिए नहीं तो कहीं न कहीं पार्टी के लिए मुस्विवत खड़ी हो जाएगी फिलाल आपको क्या कुछ लगता है कि सबार के उपचुनाम में और आने वाले विधान सबाचुनाम में मायावती किस तरीके से अपना रूप करने वाली हैं कितनी सीटे निकाल पाएंगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा फिलाल के लिए वस इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहीगा निक्स नहीं नियूज पर